इन दिस लेक्चर वी विल स्टडी दे लाइफ साइकल आफ पैरासाइट वैसे उला हेटिका फैसी ओला हेटिका फैलम प्लैटी हेल्मेंती से बिलॉंग करता है और इसको कॉमली दा शीप लीवर फ्रुक बुला जाता है लीवर फ्रुक वह पैरसेटिक वांप सोती है जो की को infect करती है तो इस कॉल्ड शीप लिवर फ्लोक यानि कि शीप के लिवर को infect करता है ओके आप बात करें लाइफ साइकल की तो लाइफ साइकल टू टाइपस की होती है नंबर वन मॉनो जेनिटिक जिसमें पैरसाइट को सिंगल होस्ट की रिक्वाइरमेंट होती है अपने कि आचका का live cycle को कंप्लीट करने के लिए उन में से को हम बोलते है primary होस्ट और दूसरी को बोलते है secondary होस्ट थिक ch currently होस्ट होता है जिसके अदर पैरसाइट sexual maturity attend करता है और अपना reproduction करता है और secondary होस्ट वो होता है जिसके अंदर पैरसाइट की लार्वल स्टेज़ पास आउट होते हैं और उनका डेवलपमेंट होता है ओके यहां पर फेसियोला हेपेटिका में प्राइमरी होस्ट है हमारा शीप जिसके नाम पे इसका कॉमन नेम है दा शीप लीवर फ्लूक और सेकेंडरी होस्ट होता है स्नेल सो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यहां से यह एक एडल्ट फ्लूक है जो कि शीप की इंटेस्टाइम में प्रेजेंट है अब यह एडल्ट फ्लूक क्या करेगा फर्टिलाइजिशन करेगा यह हर्मा फ्रूडाइट होते हैं की मेल और फीमेल सेक्स औरगन एक ही बाड़ी के अंदर एक और एक औरगनिजम की बाड़ी के अंदर प्रेजन होगा ठीक है हर्मा फ्रोडाइट होने के पावजूद भी में cross fertilization होता है so यहाँ पर possibility है कि male gamit और female gamit दोनों अलग-अलग time पर release हो रहे हैं जिसकी वज़े से यहाँ पर cross fertilization हो रहा है ओके तो cross fertilization होने के बाद zygote का formation होगा और zygote से divide होकर दो cell का formation होगा उनमें से एक cell को बोलेंगे somatic cell और दूसरे को बोलेंगे propagatory cell so यहाँ पर hollow plastic और unequal division हो रहा है zygote का क्योंकि एक cell large है साइज में और दूसरी cell smaller है so larger cell जो हमारी somatic cell है वो क्या करेगी वो larva के ectoderm का formation करेगी और larva के tissues का formation करेगी ठीक है उसकी बाद आता है propagatory cell जो कि हमारी smaller one है यह further divide करेगी into two daughter cells उन में से एक daughter cell जो होगी वो larva की body का production करेगी और जो दूसरी daughter cell होगी वो germ cells के mass का production करेगी okay so यह adult fluke के जो eggs होंगे वो fluke के gonopore के तुरू और sheep की body के तुरू with the help of feces इसकी body के तुरू भारा जाएंगे तो यह fecal palate है जिनके अंदर egg present है अब यह है egg shell containing embryo so इस egg के उपर एक shell present होगी जिसकी वज़े से इसको बोल सकते हैं यह तो egg shell या फिर इसको capsule भी बोल जाता है इसके अंदर embryo present है और यहाँ पर एक उपर opening होगी जिसको बोलेंगे ओपर गोला so after 14 to 15 days क्या होगा इसके अंदर मेरा सीडियम लार्वा का फॉर्मेशन होगा actually होगा क्या जब भी जब भी यह किसी moisture surface के या फिर water के contact में ही रहेगा so यह इसकी suitable condition है एक शेल के लिए तो यहाँ पर उसके बाद इसमें मेरा सीडियम लार्वा का फॉर्मेशन होगा है वो इसकी एक शेल से बहारा जाएगा और फॉर्मेशन होगा फॉर्स्ट लार्वल स्टेज का जिसको हम बोलते है मेरा सीडियम लार्वा ठीक है यह मॉटाइल और नॉन फीडिंग फॉर्म होती है यानि यह स्वाटर पाड़ी कि अहाँ हिस dotá एक उमेंट एजिली कर सके यहाँ इपिकल पापिए लार्म एंटार प्र करता है यह पे इसक नीचे अपिकल ग्लैंट हो स्काट श्थेश्पी ए ठीक है Let's एपिथिलियम लेयर और यह जो यहांपे सेल्स प्रेजन्ट है यह हैं जम सेल्स और जम सेल्स के गुरुप को बोला जाता है जम् – बोल्स यह पैनिंट्रेशन ग्लैंट है हम पर तो जब भी इसको अटाच होना होगा किसी से तो यह एपिकल पेपिल दो अटाच होगी और उस तो और्गेनिजम की बॉड़ी के अंदर एंटर करेगी विद यह एल्प ऑफ पैनेट्रेशन ग्लैंड तो आफ्टर अबाउट फॉर्टीन डीज यह क्या करेगी मोशन करती रहेगी अपना पानी के अंदर घूमती रहेगी और किसको डूंडेगी अपने सेकंडरी होस्ट को तो यह इसका डवलप्मेंट मेरा सीडियम लार्वा का इंटू दी सेकंड लार्वल फॉर्म तब ही हो पाएगा जब यह अपने सेकंडरी होस्ट के अंदर एंटर करेगी मेरा सीडियम लार्वा तो जब भी इसको कोई स्नेल मिलेगा वाटर बॉड़ी के अंदर जैसे यह पहले से ही तो वहाँ पे जब इसको इसनेल मिलेगा तो यह एपिकल पैपिला के थूरू अटाच कर जैगी स्नेल बॉड़ी में अब यह इसनेल की बॉड़ी में एंटर करने के बाद जो हमारी फॉर्म आती है लार्वा की उसको हम बोलते है स्पॉरोसिस्ट लार्वा यहा अब यहां पे इसको तो movement की जरुवरत थी, motion की जरुवरत थी, तो इसकी body पे outer surface पे cilia present था, लेकिन ये form इसको उस तरीके से motion की जरुवरत नहीं है, इसलिए इसके उपर से cilia absent है, इसकी जो outer most layer होगी, उसको बोलेंगे cuticle, cuticle के अंदर आएगी, sub-epithelium layer, और sporocist larva के अंदर present radial larva, जो सबसे पहले हमारा मेरा सीडियम larva, उसकी बाद है sporocist larva, ठीक है, और अब आएगा radial larva, इसकी germ cells से production हुआ sporocist के अंदर प्रेजेंट जो जो germ cells है, वो production करेंगी further radial larva का, ठीक है, तो इसकी body, यहां पे इसमे प्रोटो नेफरीडियम की opening है, और प्रोटो नेफरीडियम की opening से यहां पर दो flame cells का production होता है, दोनों साइड पे body के, जो कि excretion में इसके help करेंगी, अब यह जो germ cells है, यह अपना development करेंगी, और इनके through production होगा 5-8 radii का, ठीक है, तो यह इसकी body को रप्चर कर जाएंगी, और formation हो जाएगा हमारा radial larva का, तो इस nail body के अंदर के सारे phases अभी च प्रेजन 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 प्रे अब क्या होगा यह रेडियाई लार्वा जो है वो डाइजेस्टिव ग्लेंड में माइग्रेट कर जाएंगी और जब भी सफीशेंट न्यूट्रीशन अब महां पर एवेलेबल होगा तो यह जो जंबॉल इसके अंदर प्रेजेंट है यह सेकंड जेनरेशन लार्वा को सेकं जेनरेशन लार्वा का यह प्रेडेक्शन करेंगी ठीक है तो यह इसके अंदर जो रेडियाई प्रेजेंट है फ्रूर्दर फॉर्मेशन हो जाएगा न्कि तुरू सेकंड जेनरेशन ले और जब 2nd generation आएगी तो उसके अंदर सरकेरिय लार्वा प्रेजेंट होगा ठीक है और हर रेडियाय प्रड्यूस करेगा नियर बाउट 14 तो 20 सरकेरिय लार्वा जो कि इसकी बॉडी से बहार आएंगी विद्धी हेल्प ऑफ बर्थ पूर तो यह इसकी बॉडी से सरकेरिय ला भड़ पूर से बहार आगई है यहां पर डिया इलार्वा से इसमें माउथ प्रेजेंट माउथ के चारों तरफ एक और शकर हैं माउथ लीड करेगा इन्टु फेरिंग्स फेरिंग्स लीड करेगी इंटु ईसो फैगस औरिसो फैगस के बाद आएगी हमारी गठ ठीक है त काइन ते फ्लेम सेल्स प्रेजेंट करने कर रहा है और नीचे लाल पॉर्शन है चे तेंहें उनिय पॉर्ष कार प्रेजेंट में रिणाउ कर रहा है और नीचे वाला जो यह जो जो हम बहाद Oke और यहां पर center में germ cells present है, यह ऐसी टाबूलम हो गया, यह गट हो गया, ओके, so this was all about surcaria larva, अब क्या होगा, यह surcaria larva change हो जाएगा into metasarcaria larva, सो यह mature sarcaria larva, जो हमारा यह है, यह host की body से बहार आएगा, इस नेल की body से बहार आएगा, ठीक है, या तो यह टिशू में enter करेगा, फिर बहार आएगा, या फिर pulmonary sack में enter करके, तब बहार आएगा, और कहां enter कर जाएगा, किसी भी water body में, क्योंकि इस नेल water में presented basically, तो यह बहार गायब हो जाएगी और यह एंसिस्मेंट होगा इसमें, यानि कि सिस्ट का production हो जाएगा on the body surface, और यह किसी भी aquatic plant पर attach हो जाएगा, तो यह metasarcaria larva है, बिल्कुल सेम होगा, एक्चली sarcaria और metasarcaria में, जो difference है वो यही है, कि टेल रिमोव हो जाती है, सरकेरिया से, और metasarcaria के अंदर prediction हो जाता है, यह यहाँ पर cyst wall का, तो बहार की तरफ इसमें cyst wall present होगी metasarcaria में, और tail present नहीं होगी, just like sarcaria, बाग ही सब कुछ सेम है, mouth है, oral सकर है, उसके बाद यहाँ पर यह गट है, excretory vesicle है, acetabulum present है, और यहाँ पर flame cells है, metasarcaria में, number of flame cells will be much much more in comparison to the sarcaria larva, ओके, अब यह water में, जो aquatic plants present होगे, उनके किसी भी leaf के, या किसी भी plant के surface पर जाकर यह bind कर जाएगी, तो यहाँ पर यह metasarcaria हमारा, किसी grass की leaf पे bind कर गया, और यह pond water है, अब जब भी कोई sheep, इस pond water पे feed करेगी, वो grass पे basically feed करेगी, तो क्या होगा, यह sheep, metasarcaria larva को अपनी body में ingest कर लेगी, अब metasarcaria पे cyst है, तो यह जब sheep के stomach में जाएगी, तो वहाँ पे यह destroy नहीं होगा, क्योंकि cyst का presence वहाँ पे है, और cyst stomach के उस environment को bear कर सकता है, उसके बाद यह जाएगी, यह जो हमारी ancestor form है, यह sheep के intestine में जाएगी, और वहाँ पर जाकर adult में develop होगी, ठीक है, उसके बाद वो liver में जाएगी, after intestine it will go to liver, और वहाँ पर जाकर अपना reproduction करेगी, सो वापस से यह सब कोची सारा development होगा, और वापस से fecal matter में जो हमारे egg हैं, egg shells हैं, वो वापस से आ जाएंगे, सो यह इस तरीके से पूरा cycle चलता रहेगा, सबसे पहले formation होगा miracidium larva का, उसके बाद formation होगा sporocyst larva का, miracidium non-feeding और motile form है, ठीक है, उसके बाद sporocyst larva है, sporocyst larva फिर formation होगा radial larva का, फिर radial with circaria, then circaria larva और फिर metasarcaria larva, metasarcaria larva insisted form है, और circaria larva के पास tail होती है, fourth motion, तो यह सारा पूरा life cycle हो गया है, faciola hypetica का, ओके, so we have studied the life cycle, अब हम one by one parasitic adaptations, pathogenesis, therapy और profilaxis के बारे में पढ़ेंगे, so start करते हैं with the parasitic adaptations of faciola hypetica, so adult को locomotion की जरुरत नहीं पढ़ती है, तो इसलिए उसके पास locomotory organs नहीं होता है, लेकिन मेरा cedium larva और circaria larva को moment की जरुरत पढ़ती है, इसलिए उनके पास cilia और tail present होता है, free oxygen available नहीं होता है, इसलिए वहाँ पर anaerobic respiration होता है, anaerobic respiration वो respiration होता है, जो बिना oxygen किये हो सकता है, तो यहाँ पर oxygen absent रहता है, तो in parasite में anaerobic respiration होता है, to accommodate with this, egg shells resistant होता है, zygote egg shell के अंदर present होगा within the resistant egg shell जो की फर्दर सीफटी प्रोफाइट कराएगा, from the unfavorable environmental conditions, so unfavorable conditions में भी जाइगोट प्रोटेक्ट रहेगा under egg shell, उसकी बाद है, hermaphroditism, यानि दोनों ही sex organ, male and female, within the same organism present रहते हैं, जिनकी वज़े से self-fertilization भी वहाँ पर हो सकता है, अगर single parasite present है, तो वो self-fertilization भी कर सकते हैं, to increase their number, औरल सकर, acetabulum और spines जो थें body के, वो as organ of attachment एक्ट करते हैं, in the host body, काफी सारे eggs का production होता है, that is around 2 lakh eggs per flu, जो की necessary है, क्योंकि इतनी बड़ी life cycle है, ऐसी ओला hepatic आगी, तो उसमें काफी सारे stages ऐसे हैं, कि जहां पर particular environmental conditions मेलेंगी, तब भी वो आगे growth होगी, तो उसके लिए, उसे compensate करने के लिए, काफी सारे eggs का production होता है, per fluke, तो यह होगी parasitic adaptations, now we will study pathogenesis, और symptoms, अगर infection इसनेल को होता है, तो उसके क्या consequences हो सकते हैं, तो वहाँ पर जहां से भी larva, मेरा cedium larva, इसनेल की body में enter करा है, वहाँ पर partial और complete restriction हो सकता है, of that site, और यह digestive gland इंका main motive होता है, to infect the digestive gland, क्योंकि वहाँ से इनको बहुत जादा nutrition मिलता है, तो यह digestive gland को भी effect कर सकते हैं, उसके बाद है, अगर sheep की infection की हम बात करें, तो it can lead to the damage of liver और bile ducts, तो यह sheep के अंदर basically liver को जादा infect करते हैं, तो damage of liver can be a effect, in bile duct inflammation हो सकती है, और इस bile duct की inflammation को बोलते हैं, पर लिवर रॉट और फैस्यों लॉसेज आफ्र डाइट इस थेरेपी और ट्रीट्मेंट, तो anti-helminthine drugs का यूज किया जा सकता है, जैसे carbon tetrachloride और tetrachloroethene, तो यह drugs क्या करेंगे, परासाइट की जो stages होंगे, लारवल में होस्ट के उनको किल कर देंगे, उनको finish कर देंगे, तो इस तरही की से destruction हो जाएगा, of the parasite, after that is profile axis और prevention, तो अब preventive method क्या क्या हो सकता है, treatment की हमने बात कर लिए, अब हम बात करेंगे preventive measures की, so we can destroy egg and manure of infected sheep, infected sheep का जो fecal material है, जो manure है, उसको destroy किया जा सकता है, that is one of the option for prevention, उसकी बाद है, इसनेल का जो population है, और हमारा sheep का जो population है, इनको एक दोरी पर एक distance पर maintain किया जा सकता है, जिससे life cycle continue ना हो, okay, so here we have completed all the aspects of the topic, so यहाँ पर हमारा पूरा life cycle, और जितने भी parasitic adaptations, symptoms, therapy, और prevention methods है, वो complete हो जाते हैं, झाल झाल झाल